सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल technonet vinod को, सामने बेल आइकन को ज़रूर दबाइए लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कोई भी Job Provider कंपनी या establishment N C V T M I S के Placement Portal पर कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकती है, क्या क्या प्रोसीजर उसको फॉलो करने पड़ेंगे और क्या क्या चीज़ों की उसको रिक्वायरमेंट पड़ेगी रजिस्ट्रेशन करते समय। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ और हमारे इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, जिसमें आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। मैं vinod kushwaha और आप देख रहे हैं technonet vinod. तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको N C V T M I S portal open करना होगा। N C V T M I S portal open करने के बाद आपको प्लेसमेंट टैब दिख रहा होगा, वहाँ से आप प्लेसमेंट पे क्लिक करके प्लेसमेंट टैब पे क्लिक करके Placement Portal पे आ जाएंगे। तो जैसे कि Placement Portal आप ओपन करेंगे तो इस तरह का पेज आपके सामने खुल के आ जाएगा। तो यहाँ होम के बगल में देखिए ऑप्शन आ रहा है एस्टेब्लिश, सॉरी होम टैब के बगल में ऑप्शन आ रहा है एस्टेब्लिशमेंट। इसमें फर्स्ट जो ऑप्शन आ रहा है आपका Establishment Registration, इस पर भी आप क्लिक करके रजिस्ट्रेशन के लिंक पे जा सकते हैं, या फिर थोड़ा सा नीचे आएंगे तो दूसरा जो बॉक्स बना हुआ है यहाँ पे लिखा हुआ है Job Providers oblique establishment. इस बॉक्स में जो है यहाँ पहला जो लिंक दिया हुआ है रजिस्टर का, इस पे भी आप रजिस्टर पे क्लिक करेंगे तो उसी पेज पे आप रिलोकेट हो जाएंगे। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे जैसे ही हमने रजिस्ट्रेशन पे क्लिक किया तो ये इस तरह का पेज आपके सामने खुल के आ जाएगा। यहाँ देखिए registration for establishment for placement आ रहा है। यहाँ enter the detail for registration, यहाँ सारी डिटेल आपको भरनी है, रजिस्ट्रेशन आपको करना है तो तो यहाँ Establishment Registration नंबर, अगर आप पहले से ही रजिस्टर रजिस्टर हो चुके हैं तो यहाँ पे आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भरेंगे। अगर आप फर्स्ट टाइम आ रहे हैं इस पोर्टल पे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको दिया हुआ है रजिस्ट्रेशन टाइप। यहाँ रजिस्ट्रेशन टाइप में जो भी आपका आता है वो सेलेक्ट कर लेंगे, जिस भी टाइप की आपकी कंपनी इकोनॉमिक सेंसस है, E P F O, E S I, factory registration number है आपका, लेबर आइडेंटिफिकेशन नंबर है, एम एस एम ई है, टेन नंबर है, टिन नंबर है। अगर इनमें से कोई नहीं है तो अदर का ऑप्शन दिया हुआ है, अदर आपको क्लिक कर लेना है। जो भी फर्म है आपकी, जो भी है उसका रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिला होगा तो यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर अपना फिलअप कर देना है। उसके बाद यहाँ देखिए एस्टेब्लिशमेंट नेम आता है, तो यहाँ आप अपने कंपनी या फर्म का नाम डालेंगे।
यहाँ एस्टेब्लिशमेंट टाइप आता है। यहाँ देखिए एस्टेब्लिशमेंट टाइप में आपका कौन सा एस्टेब्लिशमेंट टाइप है, गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट का है, सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, प्राइवेट सेक्टर है, स्टेट गवर्नमेंट है, स्टेट पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। तो जो आपका अगर ग्राम गवर्नमेंटेड है तो बेटर है, हमारा प्राइवेट सेक्टर है तो हम प्राइवेट सेक्टर यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ एस्टेब्लिशमेंट कैटेगरी के लिए पूछ रहा है, तो यहाँ आप डाल देंगे जो भी आपका कॉटेज है, large small micro mini small या अदर जो भी है आप डाल देंगे। इंडस्ट्री टाइप आपको चूज़ करनी है, सर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, सर्विस वाली है, ट्रेडिंग है, अदर है। सर्विस में हम चले आते हैं। बिजनेस बिजनेस नेचर आपको यहाँ पे डालना है, किस टाइप का आपका बिजनेस है, आपकी कंपनी किस टाइप का बिजनेस करती है, वो यहाँ बिजनेस नेचर में आपको फिलअप कर देना है। ठीक है दोस्तों, बिजनेस नेचर जो भी वर्क होता है मेनली वर्क आप वहाँ पे डाल देंगे। अगर सॉफ्टवेयर की कंपनी है तो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट है तो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, वेबसाइट डिजाइनिंग है तो वेब डिजाइनिंग डालेंगे, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन है एस ई ओ डाल देंगे, डेटा एंट्री की कंपनी है तो यहाँ डेटा एंट्री वर्क डाल देंगे। जो आपका है आपसे रिलेटेड है वो आप डालेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, establishment contact detail, establishment address, जो भी आपकी कंपनी या फैक्ट्री का एड्रेस है, फर्म का एड्रेस है, वो यहाँ पे फिलअप करेंगे। उसके बाद यहाँ स्टेट चूज़ कर लेंगे जो भी आपका है, डिस्ट्रिक्ट चूज कर लेंगे जो भी आपकी है, एड्रेस का पिन कोड आप डाल देंगे, कॉन्टैक्ट नंबर आपको डालना है, यहाँ ईमेल आईडी डालना है। ठीक है, उसके बाद अब आ जाते हैं detail of head of establishment. जो आपके फर्म है या कंपनी है उसका मालिक है, उसका यहाँ पे पूरा डिटेल डालना है या जिससे हम कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, मेन रिस्पॉन्सिबल पर्सन, तो यहाँ उसका नाम रहेगा, डिजिग्नेशन आप डाल देंगे, contact number, email I D, mobile number. उसके बाद आ जाते हैं last option, detail of contact person for placement. ठीक है, जो आपका हेड ऑफ एस्टेब्लिशमेंट का है, अगर सेम डेट डिटेल आप रखना चाहते हैं तो इस पर आप चेक मार्क कर देंगे, सारी डिटेल ऑटोमेटिक फिल हो जाएगी। उसके बाद ये देखिए री एंटर ईमेल आईडी आपको फिर से फिलअप करनी होगी। ठीक है, उसके बाद एंटर कैप्चा इमेज, यहाँ पे जो इमेज आ रही है वो इमेज आपको यहाँ पे टाइप करना है। उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक मैसेज आ जाएगा, जो भी आपने ईमेल आईडी यहाँ पे फिलअप की होगी उस ईमेल आईडी पे एक एक्टिवेशन लिंक जाएगा। ठीक है, तो हम आपको दिखा देते हैं कैसे आपको मिलेगा। तो मान के चलिए आपने सबमिट कर दिया, आपके पास मैसेज आ गया कि जो एक्टिवेशन लिंक है आपकी ईमेल आईडी पे भेजा जा चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, जो भी आपने ईमेल आईडी यहाँ फिलअप की है वो ईमेल आईडी आपको ओपन कर लेनी है।
यहाँ देखिए हम अपनी ईमेल आईडी ओपन कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे हमारे पास डीजीटी की तरफ से मेल आया हुआ है। यहाँ देखिए Establishment Registration for Placement का मेल आया हुआ है, ठीक, ग्रीटिंग्स। उसके बाद यहाँ देखिए एक्टिवेट रजिस्ट्रेशन के लिए एक लिंक आ रहा है, इस लिंक पे आपको क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है एक रजिस्ट्रेशन नंबर वहाँ पे हो जाएगा, आपका जो रजिस्ट्रेशन है उसको एक्टिवेट कर दिया गया है और वहाँ पे आपका जो है प्लेसमेंट का रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद कुछ देर बाद आपको फिर एक मेल आएगी इस तरह से, establishment registration for placement, thank you for establishment registration for placement, your establishment is now completed. और यहाँ देखिए your unique establishment registration number placement for, ये देखिए ये आपका रजिस्ट्रेशन नंबर हो गया। और उसके नीचे देखिए यूज़र आईडी आपको दे दी गई है और एक पासवर्ड दे दिया गया है। ठीक है दोस्तों, इस तरह से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और एक चीज़ और मैं ये बता दूं कि यूज़र आईडी और पासवर्ड क्यों मिला है आपको। देखिए दोस्तों, इसमें आप एक एज ए Job Provider आप रजिस्टर कर रहे हैं, तो जब भी आप जॉब लॉगिन करेंगे अपनी ईमेल आईडी से तो उसमें जब भी आपको किसी भी वर्कर की रिक्वायरमेंट होगी तो उसमें एक ऑप्शन दिया होगा कि आप जॉब पोस्ट कर सकते हैं कि भाई मुझे इस रिलेटेड जॉब के लिए इतने लोगों की ज़रूरत है, पूरा डिटेल उसमें भरना होगा। तो जब तक आपके पास आईडी और पासवर्ड नहीं होगा तब तक आप ये काम नहीं कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो आने वाले वीडियोस में मैं इसी आगे इसके अगले प्रोसेस के बारे में आपको बताऊंगा कि जॉब वगैरह कैसे पोस्ट कर रहे हैं, कैसे कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट करना है, सारी चीज़ें बताऊंगा। ठीक है, तो बने रहिएगा हमारे साथ। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।